इस वीडियो में हम देखेंगे कैसे हम Amazon के प्रोड़क्ट को Facebook के तुरू सेल कर सकते हैं अब आप सोच रहोंगे हम क्यों Amazon के प्रोड़क्ट को फिरी में सेल करें तो आपको फिरी में सेल नहीं करना है Amazon आपको हर प्रोड़क्ट सेल करने के पीछे कुछ % of commission देंगा वो कैसे Amazon Affiliate Program में जॉइन करके अगर आप Amazon Affiliate Program जॉइन करते हो तो Amazon आपको कुछ % of commission देता है प्रोड़क्ट सेल करने पर और इसी तरह आप Amazon के प्रोड़क्ट को सेल करके फिरी में ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हो तो अगर आपको देखना है कैसे लोग Affiliate Marketing के थुरू लाख रूपे अन कर रहे है ओनलाइन वो भी बिना कोई investment कर रहे है तो इस पर माने एक complete video बनाई भी है जिसमें माने बताया हुआ है उस video के अंदर माने बताया हुआ है कैसे माने Affiliate Marketing के जर्ये एक माने के अंदर 80,000 रुपे कमाए बिना कोई investment करे वो भी free of cost तो अगर आपको उस video को देखना है तो उस video को लिंक में उपर i button पर दे दूँगा आप वहाँ से जा कि उस video को देख सकते हो उस video से आपको बहुत कुछ सीखने मिलेंगा Affiliate Marketing के बारे में तो इस video को देखने के बाद उस video को देखना ना भूलिए उस video के अंदर काफी सारे secret छुपे हुए है Affiliate Marketing के बारे में तो इस video में मैं आपको Amazon के product को Facebook पर कैसे sell करते हैं वो बताऊंगा और इस video को देखने के बाद आप सिर्फ Amazon के product ही नहीं आपको जिस भी company के product को sell करना है आप कर सकते हो तो मैं आपको दो तरीके बताऊंगा product sell करने के एक फिरी वाला होंगा और एक पेड़ वाला होंगा तो आपको जो भी best लगता है जो भी आपको अच्छा लगता है अब उसके थुरो product को sell कर सकते हो Facebook के उपर तो चलते हो और सारी चीज़े हम practically करके देखते हैं उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ने किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो क्योंकि हम इस चैनल के उपर ऐसा useful content लाते रहते हैं digital marketing, web development, web designing, email marketing यह सारी चीज़े हम free of cost इस चैनल के उपर provide करते हैं अगर आप यह सारी चीज़े फिर आपको सीखना चाहते हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो तो स्वागत है आपका इस चैनल पर मेरा नाम से यह सिद्धिक और आप देख रहे हो digital ventures तो सबसे पहले मैं आपको free का method बताता हूँ जिसके तुर आप facebook के उपर free में product को sell कर सकते हो पर उससे पहले आपको amazon के affiliate program में join होना होगा तो वो कैसे होना है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ उसके लिए आपको आना है google के उपर तो search engine में आपको type करना है amazon affiliate और जो पहला link आएंगा उसको आपको कर लेना है open open करने के बाद आपके सामें कुछ इस type का dashboard open होगा तो simple ही यहाँ पर आपको कर लेना है sign up यहाँ से आपका username, password दालना है मैंने already यहाँ पर मेरा account create क्या हुआ है इसलिए मुझे यहाँ पर login को option नजर आ रहा है पर यहाँ पर आपको sign up को option नजर आएंगा वो सारे details आपको जो भी मांगता है वो provide करने है और आपका affiliate account create हो जाएंगा तो अगर आपको account create करने में कोई भी दिक्कत आती है तो आप YouTube पर वीडियो देख सकते हो आने के लिए कैसे product को Facebook के ओपर list करना है और उसे sell करना है उसके लिए मने एक product यहाँ पर open करे हुआ है तो आप जैसे Amazon के affiliate program में join होंगे तो उपर आपको यहाँ पर एक बार नजर आएंगा यह दिख रहा है ना आपको extra बार तो यह मिलता है affiliate program में join होने के बाद तो यहाँ पर आपको आपकी link मिलेंगी यह product की तो simple इस text पर click करना है तो आपकी affiliate link यहाँ पर generate होंगी अगर कोई भी user आपकी link के थुरू इस product को purchase करेंगा तो आपको कुछ percent of commission मिलेंगा तो simple इस link को आपको कर लेना है copy affiliate commission और यहाँ पर इस link को कर लेना है open और यहाँ पर नीचे आने के बाद देखिए यहाँ पर आपको पूरी detail मिल जाएंगे किन-किन products पर आपको कितने percent commission मिलेंगा तो यहाँ पर watch and shoes के ओपर 9% मिलता है kitchen appliance के ओपर 9% मिलता है fitness outdoor के ओपर 9% मिलता है तो यह सारी details आप पर लेना किन-किन products के ओपर आपको कितना percentage मिलेंगा तो यह सारी details आपको यहाँ से पस्ता चल जाएंगी तो मैं आता हूँ Amazon के product के ओपर और इस link को मैं कर लेता हूँ यहाँ से copy अब आपको आना आपके facebook page के ओपर आप जाकर उस वीडियो को देखके एक facebook page create कर सकती हो तो simply यहाँ पर मैं मेरे facebook page के अंदर हूँ यहाँ पर आपको left side में एक menu नजर आएंगा तो इस menu के अंदर आपको shop का option नजर आएंगा simple यहाँ आपको उसको कर लेना है open तो इसको open करने के बाद आपके सामे कुछ इस type का pop up आ जाएंगा आपको simple यहाँ पर agree पर click करना है और इसे कर देना है continue उसके बाद यहाँ पर आपको दो option अजर आएंगे अब किस method के तुरू product को sell करना चाहते हो क्या message के तुरू product को sell करना चाहते हो और उसके बाद यहाँ पर आपको कर लेना है continue उसके बाद यहाँ से आपको पूछेंगा आप कुछ सी currency यूज करना चाहते हो तो हम इंडिया में रहते हो तो हम इंडियान रुपिस select करेंगे उसके बाद इसे कर देना है save तो यह सारे settings फिल करने के बाद आपकी shop यहाँ पर ready हो जाएंगी आप इस shop के अंदर आप products add कर सकते हो पर महीं यहाँ पर आपको एक suggestion देना चाहता हूँ अगर आप फिरी में product को sell करना चाहते हो facebook के उपर तो सबसे पहले आपको आपके facebook page के उपर audience build करने होगी तो आपको सिर्फ यहाँ पर product ही post नहीं करने है आपको पहले audience build करने होगी अच्छे-च्छे post post करके जिससे आपकी facebook के उपर audience build हो और उसके बाद आप product के post कर सकते हो अगर आप फिरी में product sell करना चाहते हो तो आपके facebook page के उपर आपको एक हफ्ते के अंदर एक ही बार product का post करना है और बाखिया आपको सारे post order करने है जिस भी topic से related आपने page create क्या है उस topic से related आपको post करना है रोज और आपको हफ्ते में एक ही बार product का post करना है इससे लोगों को लगेंगा कि आप उन्हें प्रोड़क्ट छेपने की कोशिच ने कर रहे हो आपका genuine content आता है और आप हफते में एक ही बार प्रोड़क्ट पोस्ट करते हो तो उससे आपका engagement बढ़ेगा लोग आप पे trust करेंगे इस तरह से आप Amazon के product को फिरी में Facebook के उपर sell कर सकते हो अब मैं आपको यहाँ पे कुछ product add करके दिखाता हूँ तो simply product add करने के लिए यहाँ पे आपको add product के उपर click करना है add product पे click करने के बाद आपके सामें कुछ इस type का pop-up open हो जाएंगा तो यहाँ पे आपको product के images add करने तो मैंने Amazon product के कुछ images download के वे वो simply मैं यहाँ पे upload कर दूँगा तो मैं यहाँ से file select करता हूँ तो मैंने यहाँ पे Amazon के product के images download करे वे तो simply मैं यहाँ यहाँ पे 2-3 images upload कर लेता हूँ तो अगर आपके बास Amazon के product के images नहीं है तो simple जब आपको Amazon के उपर आना है इस image के उपर click करना है right click करके image को download कर लेना है इस तरह से आप Amazon के product के images को download करके Facebook के उपर use कर सकती हो उसके बाद simple इसे कर देना use photos तो यहाँ पर हमारे 3 photos add हो चुके उसके बाद यहाँ पर आपको product का नाम add करना होगा, तो मैं आता हो amazon के उपर, और यहाँ से इस product का नाम में कर लें तो copy यहाँ तक और इसे यहाँ पर आके कर दें तो paste उसके बाद यहाँ पर आपको price add करना है, तो हम आते फिर से amazon के उपर, इसका price क्या है, 600 190 रुपे, तो हम आते facebook के उपर, और यहाँ पर मैं enter कर देता हूँ, 600 190 अगर इस product के उपर sale चालो है, देखिए यहाँ पर 66% और तो अगर आपको यहाँ पर sale तो price के अंदर आपको actual price दालने है, जो product की actual price है, जैसा के product की actual price है, 1299 रुपे, तो यहाँ पके आपको 1299 कर लेना है, और यहाँ पे आपको कर लेना है, 600, 190 इस तरह से, उसके बाद आपको product का description लेना है तो product का description आपको नीचे मिल जाएंगा तो देखिए product description यहां के आपको description को copy कर लेना है facebook के उपर आना है और यहां पे कर देना है paste उसके बाद आपको यहां पे आपकी affiliate link डालने होंगी तो इस product के affiliate link आपको उपर मिलेंगी तो देखिए यहां पे आपको top bar के अंदर text option मिलेंगा इसे click करना है तो यहां पे इस product के affiliate link आपकी generate हो जाएंगी simple इस link को आपको कर लेना है copy facebook के उपर आना है और यहां पे कर देना है paste तो यहां पे आपको एक option मिलेंगा क्या कोई इस product को share कर सकता है तो अकर आप इसे on करना चाहते हो तो कर सकते हो यहां इसे आपको off रखना है तो आप off भी रख सकते हो परमाई से कर देता हो on उसके बाद यहां पे आपको visibility का option मिलेगा क्या आप इसे public रखना चाहते हो क्या फिर unpublic तो जाहिर सी बात है हमें product बेचना है तो हम public ही रखेंगे उसके बाद आपको मिलता है product condition product किस condition में new condition में है refurbished है new fair है good है तो यहां पे हमारा product है new तो हम इसे new पर ही रहने देते हैं उसके बाद simply यहां पे आपको कर देना है add product you just added your first product आपका यहां पे first product add हो चुका है facebook के उपर मैं से कर ले तो ok तो simply यहां पे हमारा first product add हो चुका है अगर कोई इस product के उपर click करेंगा तो उसे ऐसा हमारा product नज़र आएंगा यह similar to amazon है amazon का जैसा product page है यह उसी तरह से आपका product page बन चुका है यहां पे सारे product के images नज़र आ रहे है और यहां पे check out website नज़र आ रहे है अगर कोई इस पर click करेंगा तो वो direct Amazon के उपर पहुच जाएंगा देखी वह आ गया Amazon के उपर यहांची वो purchase कर सकता है तो इसे मैं करता हूँ cut अब यहां पे आपको बटन नज़र आएंगा share collection तो इस पर आपको करना है click और इस product को हम कर देते हैं हमारे page के उपर post तो मैं यह आपको कुछ लिख देता हूँ get कितने परसंट आप है 66% आप है get 66% आप नाव और मैं इसे कर देता हूँ post मैं यह जस्ट आपको दिखा रहा हूँ किस तरह से आपको इस product को आपके page के उपर display कराना है अब यह हमारे product post हो चुका है हमारे page के उपर मैं आता हूँ home page के उपर अब मैं आता हूँ थोड़ा नीचे और देखता हूँ क्या हमारा product यहाँ पर post हुआ है या नहीं Facebook के उपर, हम यहाँ पर Facebook ads का use करेंगे हमारे product को sell करने के लिए, हम कुछ पैसे लगा के हमारे product को promote करेंगे Facebook के उपर इससे होगा क्या, इससे हमारा product ज्यादा से ज्यादा लोगों को देखेंगा, और अगर हमारा product ज्यादा से ज्यादा sell कैसे होंगा तो इसलिए हम यहाँ पी use करेंगे facebook ads का हम कुछ पैसे लगाएंगे और हमारे product को promote करेंगे ताकि हम जादा सी जादा लोगों तक पहुंचे तो आप कैसे आपके product को promote कर सकते हो facebook के तुरू वो वह भी मैं आपको बताऊंगा इसी वीडियो के अंदर तो उसके लिए आपको चाहिए होंगा facebook ad manager account तो आपको नहीं पता है facebook ad account किस तरह से create करते हैं तो इस पर माने एक campaign create करेंगे तो उसके लिए आपको create बटन पर क्लिक करना है जैसी आप create बटन पर क्लिक करोंगे तो आपके साब में कुछ इस टैप का dashboard open होंगा तो यह सारे dashboard के बारे में बने उसी वीडियो में बात की भी है जिस वीडियो को देखके आपने add account create किया है अगर आप उसी वीडियो को पूरा देखोंगे तो आपको इस dashboard के बारे में भी सब कुछ समझ में आ जाएंगा यह objectives किस तरह से काम करते हैं कि यहाँ पर हमें product sale करने के लिए campaign create करना है तो यहाँ पर आपको conversion के अंदर catalog sales का option मिल जाएंगा तो simply हमें इसे करना है select हम catalog sales का campaign create करेंगे उसके बाद आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको आपके campaign का नाम रखना होंगा तो महीं यहाँ पर यही नाम रहने जिता पेज के उपर कोई भी प्रोड़क्ट क्रेट नहीं किया है तो यहाँ पर आपको सबसे पहले खाएंगा कि आप एक कैटलोग क्रेट किजिए और उस कैटलोग के अंदर आपके प्रोड़क्ट होंगे तो एक बार मैं आपको दिखाई देता हूँ किस तरह चापको कैटलोग क्रेट करना है तो उसके लिए आपको आना है बिजनिस टूल के उपर और आपको सबसे नीचे आना है और यहाँ पर आपको कैटलोग मैनेजर का ओप्षन नजर आएंगा सिंपल आपको इस पर करना है क्लिक इसे हम कर देते हैं लिउग दिस पेज यहाँ से हमें कैटलोग क्रेट कर सकते हैं देकि अभी हमने जो प्रोड़क्ट आइड किया है वह यह प्रोड़क्ट है कैटलोग क्रेट करने के लिए यहाँ पर आपको क्रेट के ओपर क्लिक करना है उसके बाद आप किस टाइप का कैटलोग यहाँ पर क्रेट करना चाहते हो फिसे एकिवर्स ट्र्वια्ड ड्रीं गरiyetये लिए उर सकते हो उस पेज को यहाँ पर आपको क्रेट करना होँगा तो मैं यहाँ पर इडिजिटल विंचर रहने देता हो उसके बाद catalog का नाम यहाँ पे आपको रखना होगा तो मैं यहाँ पे Amazon product रख देता हूँ और उसके बाद यहाँ पे कर देता हूँ create और यहाँ पे हमारा catalog create हो चुका है उसके बाद मैं करता हूँ view catalog तो दीखिए हमारा catalog create हो चुका है अब आपके catalog के अंदर कोई product अविलेबल नहीं है तो देखिए यहाँ पर आपको ऊपर नज़र आ रहा है zero product तो अभी इस catalog के अंदर आपके कोई भी product add नहीं है तो सबसे पहले यहाँ पर आपको product add करना होगा तो मैं simply add product पर click करता हूँ यहाँ पर manually select करता हूँ यह दोनों option पर आप ध्यान मत दीजिए हमारी screen थोड़ी large हो गई है इसलिए हमें next का button नजर ने आ रहा है मैं इसे थोड़ा zoom out कर लेता हूँ देखिए यहाँ पर next का button नजर आ गया है इसे मैं करता हूँ next तो यहाँ पर simple है आपके product के images add करने हूँगे तो मैं इस product को यहाँ पर add करता हूँ यहाँ पर इस product का नाम आपको रखना हूँगा तो मैं देखता हूँ इस product को हाँ यह product open है हमारे पास यहाँ से मैं इस product के नाम को कर लेता हूँ copy यहां पर कर देतो पेस्ट उसके बाद इसका description यहां से आपको कर लेना है copy यहां पर आके इसे कर देना है paste उसके बाद content id optional है इसे छोड़ दीजिए आपके product की link यहां पर add करने हैं तो इस product की affiliate link आपको उपर मिलेंगी तो simply हम यहां से link को कर लेते है copy और यहां पर आके website link के अंदर इसे कर देते है paste उसके बाद हम price indian rupees में रखना चाहते है और इसका price है 6190 और उसके बाद simply इसे कर देना है add product तो आपका product catalog के अंदर add हो जाएंगा तो जीकि हमारा successful यहां पर product add हो चुका है इसे simply कर देते है done तो यहां पर activate है हमारा product उसके बाद आते है हम home के उपर इसे करते है refresh तो देखिए यहां पर zero था आप यहां पर एक लिका नजर आ रहा है यानि के हमारा एक product catalog के अंदर create हो चुका है और एक catalog के अंदर आप कितनी भी product add कर सकते हो अगर आपको वहां पर catalog create करने का option नजर आए तो इस तरह से आप catalog create करके उसके अंदर product create कर सकते हो तो मैं फिर से आ जाता हो वापस business tool के उपर और यहां पर आता हो add manager के अंदर तो आपको इतना मुश्किल काम नहीं करना है product को add करने के लिए हमने जो पाहला method यूज क्या था shop के अंदर से product को add करने का उसी के अंदर आप product को add करना हो और उस product को भी आप यहां पर आके add manager के अंदर आके promote कर सकते हो तो simply यहां पर मैं product को कैसे promote करना है add campaign के तुरू वो आपको दिखा देता हूँ तो यहां पर मैं add campaign create करने के लिए create पर करता हो click उसके बाद यहां पर आपको catalog sales select करना है उसके बाद जितनी भी product आपने add के होगे वो यहां पर नज़र आएंगे तो simply इस product को हम कर लेते select उसक इसे कर दीजिए continue उसके बाद यहां पर आपको option नज़र आएंगा create pixel का इसे ok कर लिजिए अगर आपको जानना है facebook pixel क्या होता है यह क्यों use होता है इसे कैसे implement किया जाता है इसके उपर भी मैंने detail में वीडियो बनाए भी है उस वीडियो का link भी मैं उपर i button पढ़ दे दू थ only Chinese Click都. तो हमारा यह product है तो मैंसे कर लिदा हो select उसके बाद नीचे आना है और यहां पर आपको offers का option मिलेगा अगर आपको ओपर create करना हो तो simply on करना है जिस facebook page के ऊपर आपको offer करना है ओं पेज यहां select करना है और यहाँ पर create offer के उपर click कर देना है और यहाँ पर आपको offer की detail डाल लिए होगी जैसा के get seo 66% money in this product now आपको यहाँ पर catchy सा title आट करना है मैं तो यह demo के लिए आपको दिखा रहा हूँ उसके बाद product की detail यहाँ पर डाल सकती हो यह offer कब से कब तक चलेंगा वो यहाँ पर डाल सकते हो उसके बाद यह online इस्टोर में बोत है वह यहाँ पर आपको select करना है कोई promo code है तो यहाँ पर डाल सकती हो और इसके बाद यहाँ पर create नहीं करना चाहता हूँ मैं से कर देता हूँ उसके पास आपको मिलता है यहां पे audience को option अप किस audience को आपकी add दिखाना चालते हूँ तो यहां पर आपको option नजार आएंगए create new audience use save ,saug audience अगर आपके पास कोई save audience है तो आप यहां ची उसे use कर सकते हो यह आपको नवी audience create करना परेंगे. Facebook ने यहापे अभी दो नए option दिये वे retargeting ads और find prospective customers. तो मैं यहापे select करना है find prospective customers. उसके बाद आपको नीचे आना है और यहापे आपको custom audience को option मिलेंगा. तो अभी आपके पास कोई भी custom audience ने होंगी. अगर आपको जानना है custom audience क्या होती है तो इस पर भी मैंने वीडियो बना विए. उस वीडियो का भी link मैं आपको उपर i button पर दे दूँगा. आप जा कर देख सकते हो. Custom audience की मतदश से आपको बहुत ही high conversion rate मिलने के chance रहती है. उसके बाद simple है आपको नीचे आना है तो यहाँ पर आपको location को option मिलेंगा. यहनि आप किस location पर इस product को show करवाना चाहती हो. तो यहाँ पर inbuilt India select है. आप पूरे इंडिया में इस ad को दिखाना चाहती हो. तो आप रहने दे सकते हो. या फिर आप specific कोई state target करना चाहती हो. तो आप यहाँ पर आपको option मिलता है कितनी age से लेके कितनी age तक आप इस ad को दिखाना चाहती हो. तो यहाँ पर मैं 18 से लेके 34 साल की लोगों को इस ad को दिखाना चाहती हो. उसके बाद gender आप कि इस gender की लोगों को यह ad दिखाना चाहती हो. man को, woman को, तो मैं यहाँ पर man को दिखाना चाहता हूँ उसके बाद आपको मिलता है detailed targeting तो detailed targeting के अंदर आप interest, behavior और demographics के इसा आप से audience को target कर सकते हूँ अगर आपको इन तीनों के बारे में जानना है, आपको जानना है किस तरह से facebook के उपर audience को target किया जाता है तो इसके उपर मैंने 3-4 वीडियो बनाई भी है, किस तरह से facebook के उपर audience को target करना है किस तरह से facebook के उपर audience targeting की जाती है, audience research की जाती है तो वो वीडियो बहुत ही important है, facebook के उपर successful ad campaign create करने के लिए तो उसी वीडियो को link भी मैं उपर eye button पर दे दूँगा, आप जाके देख सकते हो आपको पता चल जाएंगा किस तरह से audience research की जाती है और किस तरह से एक perfect audience को अपनी ad दिखानी है तो मैं यहाँ पर आपको simple एक interest ad करके दिखाता हो तो मैं यहाँ पर type करता हो YouTube तो देखे YouTube type करने के बाद आपके साब में कई सारे YouTube के option नज़र आएंगे तो इस YouTube के आगे आगे आपको यहाँ पर interest लिखा है नज़र आएंगा तो हम इसे कर लेते हैं select अब इसका मतलब यह है कि जो भी YouTube के अंदर interest रखते है हमारी एड उनी लोगों को दिखेंगी यह मैंने क्यों select किया क्या क्योंकि हमारा प्रोड़क्ट है ट्राइपोड और ट्राइपोड में इंट्रेस्ट वही लोगों काऊंगा जो YouTube पे काम करते है जो वीडियो बनाती है इसी तरह से आपके audience का interest किस तरह से जाना जाता है, किस तरह से उनका बीहेवएर जाना जाता है किस तरह से demographic के साफ से audience को target किा जाता है तो ये सारी details मायने audience targeting के वीडियो आनदरze की बताइब यह तो वो वीडियो देखके आपको पता चल जाएंगा किस तरह से audience targeting करना है तो देखें यहाँ पर YouTube में interest रखने वाले 41,000 से 1,18,000 लोग है जिने हमारी ad देख सकती है और उसमसे हमें clicks कितने मिलेंगे 480 से लेके 1200 clicks हमें मिल सकते है कितने पैसे के अंदर वो मैं आपको नीचे बताओंगा तो simply उसके बाद आपको आना है नीचे और यहाँ पे आपको show mode नज़र आएंगा उसे आपको click करना है और यहाँ पे आपको connection नज़र आएंगा कर्यक्षन को अगर आप इडिट करते हो तो यहां पे आपको नजर आएंगा किस लोगों को आपके आट दिखाना चाहती हो क्या जो आपके पेज को लाइक करते हो उन्हें आट दिखाना चाहती हो या फिर आप आपके पेज को जो लाइक करते हैं उन्हें आपके आट नहीं उसके बाद आपको नीचे आना है Facebook ने एक और नया option दिया है exclusion का, जहासे आप people को exclude कर सकते हो, जैसा कि आप नहीं चाहते हो कि आपके add ऐसे लोगों को दिखे जिन्होंने पिछले 10 दिनों के अंदर आपका product purchase किया हुआ है, तो यहासे आप उन्हें exclude कर सकते हो, आपके add ऐसे लोगों को नहीं दिखेंगी, जिन्होंने already आपका product purchase किया हुआ है तो यहासे आप वो काम कर सकते हो, उसके बाद यहाँ पे आपको मिलता है no exclusion अगर आपको कोई भी exclusion नहीं करना है तो simply आपको इसे click करना होगा और यहाँ पे आप custom exclusion create करना चाहते हो, तो simply इसे click करना है तो मैं यहाँ पे आपको recommend करूँगा सबसे उपर वाला ही select रने देना, उसके बाद नीचे आना है और यहाँ पे आपको मिलता है placement option तो auto placement के जरीए आपके add उन सारे जोगों पे दिखेंगी जहाँ पर भी facebook दिखा सकता है जसके instagram पे हो गया, instagram story हो गया facebook field हो गया, facebook market हो गया facebook network हो गया इन सारे platform पे आपकी add दिखेंगी पर हम नहीं चाहते ही कि इन सारे platform पे हमारी add दिखें, तो आपको करना है और यहाँ पर जिस भी platform के ऊपर आपकी add को आपको नहीं दिखाना है simply उसे कर देना है, untick तो मैं यहाँ पर करता हूँ, automatic placement उसके बाद आपको मिलता है budget and schedule का option budget and schedule के अंदर आपको पूचेंगा आप पैसा कप पे करना चाहते हो आपका पैसा कप कटेंगा क्या आपको conversion मिले जब आपका पैसा कटना चाहिए या फिर कोई आपके add के ओपर क्लिक करेंगा जब आपका पैसा कटना चाहिए या फिर सिर्फ आपका add किसी को दिखेंगा जब आपका पैसा यहाँ पे कटना चाहिए तो simply हम यहाँ पे करते link click, जब हमारे product के ओपर कोई click करेंगा, तब हमारा पैसा कटना चाहिए, और यहाँ पे आप cost control भी कर सकते हो, यानि कि एक बार कोई हमारे add के ओपर click करेंगा तो हमारा कितना पैसा कटना चाहिए तो simply हम इसे ऐसे रहने देना तो इसे ऐसे रहने देना, Facebook आपको best price देता है, एक click के ओपर अगर आप खुछ से लगाऊंगे, तो आप हो सकता है ज़्यादा pay करो तो उसके पाद आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको budget select करना है आप daily कितना budget खर्च करना चाहते हो, और आप lifetime कितना budget खर्च करना चाहते हो, यहाँ पर आपको दो option मिलते है, तो मैं इसे daily पर select करता हूँ अगर आप 4000 रुपे daily खर्च करते हो तो यहाँ पर आपको 428 से लेके 1200 clicks मिल सकते है, daily और अगर आप यहाँ पर 1000 रुपे खर्च करते हो daily तो यहाँ पर आपको 107 से लेके 309 clicks मिल सकते है, daily तो देखिए, यहाँ पर 107 से 309 clicks मिल रहे है अगर आप high commission product यहाँ पर sell कर सकते हो 309 clicks में से अगर आपका product 4-5 जनाई purchase कर लेते तो आपको यहाँ पे कितना commission मिल सकता है अगर आप high commission product sell करते हो तो अगर आपको high commission product sell करना है आपको एक sell के उपर 3-4,000 रुपे मिले ऐसा product अगर आपको sell करना है तो 80,000 रुपे मैंने कैसे कबा एक मैने के अंदर उस वाली वीडियो के अंदर मैंने बताया हुआ है एक product sell करने के उपर आपको 3-4,000 रुपे कौन से product के उपर मिलते है तो उस वीडियो का देख लेना आपको पता चल जाएगा हाई product commission वाले product आपको का पर मिलेंगे तो देखें आपको पता चल गया आपको 1000 रुपे खर्च करने पर यहापको इतने clicks मिलेंगे इतनी reach होंगे इतने लोगों को आपके add देखेंगी उसके बाद यहापे आपको time और date select करने का option मिलेंगा आप कब से लेगे कब तक यहापे आपके add दिखाना चाते हो तो यहापे वह select कर सकते हो आप उसके बाद आपकी total यहापे देखिए price इतनी नजर आ रही है क्यों क्योंकि यहापे एक मैने का time date select है तो simply मैंसे यहापे करता हो select तो मैं यहापे कर देता हो 31 July यह August है 31 July तो दीखिए यहापे 1000 रुपे और हमें tax लग रहा है 180 रुपे उसके बाद simply यहापे आपको कर लेना है continue उसके बाद continue करने के बाद यहापे आपको add का नाम रखना होगा फिर से जो भी नाम आप रखना चाहो रख सकते हो मैं इसे ऐसे रहने देना चाहता हो उसके बाद किस page के उपर आप add दिखाना चाहते हो वो page यहापे आपको select करना है Instagram के उपर किस page के उपर दिखाना चाहते हो वो page select करना है उसके बाद आपको format मिलता है किस format में आप add को दिखाना चाहती हो उसके बाद add creative मिलता है देखिए इस तरह से आपका add creative नजर आएंगा यहाँ पे आपका product कुछ इस तरह से नजर आएंगा आपके mobile फील्ड में और facebook के news फील्ड में उसके बाद यहाँ चे आप कुछ primary text लिखना चाहती हो तो आप लिख सक आपके लिखना है जिससे लोग attract हो इस टाप का आपको यहाँ पर उटा के पेशने करना है मैं यहाँ पर आपको बताने के लिए add कर रहा हो यहाँ पर प्रोड़क्ट के उपर आपको टेक्स नजर आएंगा तो यहाँ पर आपको product की link add करना है तो आप कर सकते हो वाईसे हम पर mobile app हमारे पास कोई नहीं है उसके बाद deep link destination मिलेंगा इसका मतलब यह कि कोई link को click करेंगा तो वो new browser में open होना चाहिए या फिर वही field में open होना चाहिए वो पूचेंगा तो हम यहाँ पर new browser में हमारे link को open करेंगे उसके बाद call to action button आप कौन site करना चाहती हो तो हमारा product है तो यहाँ पर shop now का button already selected है तो हम इसे ही रहने देती है उसके बाद simple है आपको नीचे आना है और यहाँ पर कर देना है confirm यह confirm नहीं हो रहा है क्योंकि यहाँ पर हमारा error आ चुका है error क्या है हमारा schedule थोड़ा सा short है तो हम फिर से आना होगा add set level के उपर और यहाँ पर मैं आता चुल को कर देता हूँ 31st July से लेके 1st August तक उसके बाद मैं इसे कर देता हूँ continue तो हमारा error यहाँ से जा चुका है हम आते है नीचे और इसे मैं कर देता हूँ confirm तो देखे successfully हमारा campaign यहाँ पर create हो चुका है जैसे यह approve हो जाएंगा तो आपका campaign run होना start हो जाएंगा अगर account के अंदर पैसे नहीं है तो आपको सबसे पहले पैसे add करने होंगे अगर आपको नहीं पता है Facebook account के अंदर पैसे कैसे add के जाते है तो इसके उपर भी बने एक वीडियो बनाई विए उस वीडियो का link भी मैं उपर i button पर दे दूँगा उस वीडियो को देखके आप Facebook के अं online earning कर सकते हो Facebook के उपर तो आशकरतों आपको ये वीडियो पसंद आएउंगे अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लिस इस वीडियो को like जरूर कर देना और अगर आपको कोई भी question या doubt है तो आप मुझे नीचे comment वाक्स में पूच सकते हो मैं तुरंत आपका answer दे पीस